हेलो बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट MODEL PAPER SOLVE करने जा रहे हैं। इसमें पूरे क्वेश्चन जो होंगे सिलेबस के अनुसार होंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन की ये सीरीज है। इसमें MODEL PAPER में जिस पैटर्न में आपके जो पेपर में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, उसी पैटर्न में सब कुछ समझाया गया, उसी सीक्वेंस में क्वेश्चन होंगे, यानी कुल मिला के बहुत ही अच्छे ढंग से तैयार किया गया है। ठीक है, तो 29 अप्रैल का पेपर यहाँ मतलब कि इसी तरीके का कुछ क्वेश्चन पेपर आपके हाथ में होगा जब आप एग्जाम हॉल में बैठे होंगे। तो आपको हंड्रेड हंड्रेड इस टाइप के MODEL PAPER में आपको लगातार सॉल्व कराते रहूंगा, जिससे आपके पूरे में पूरे नंबर आएंगे। बस ध्यान से पढ़िए, जो समझ नहीं आ रहा है उसको अच्छे से देखिए, पूरा सॉल्व करने का प्रयास किया। ऐसा नहीं कि देख के कंप्लीट कर दिया, ऐसा नहीं, अच्छे से देना है। कमेंट बॉक्स में आप सभी को आंसर लिखना है। सिलेबस के अनुसार पूरे क्वेश्चन तैयार किए गए हैं, तो स्टार्ट करेंगे। सब कुछ बीच में मैं पॉइंट्स बताते जाऊंगा, क्या अप्रोच रखनी है आपको सॉल्व करने में। स्टार्टिंग से लास्ट तक पूरे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं आप सभी को, पूरा लास्ट तक वीडियो देखना है, सब कुछ समझना है। हो गया, ठीक है। मेंटल एबिलिटी, मैथ्स, लैंग्वेज, सब कुछ मैं आपको सॉल्व कराऊंगा। लास्ट तक जुड़े रहना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक जरूर करें, ताकि जितनी भी चीज़ें हैं सबसे पहले आपके पास आए पहुंचे। ठीक है, स्टार्ट करें। देखिए अब आपके सामने आप देख सकते हैं कि इस तरीके का कुछ पेपर आता है आपके सामने। ठीक है, ऐसा रहता है। यहाँ रोल नंबर आपको लिखना है, आपका कोड जो भी रहेगा यहाँ पे आपको बता दिया जाएगा इन्विजिलेटर के द्वारा कि यहाँ पे आप क्या क्या फील करना है। ये सब चिंता नहीं करना आपको कि यहाँ क्या लिखना है, ये सब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, सब कुछ समझा दिया जाएगा। ठीक है, कि यहाँ पे क्या फील करना है, यहाँ पे आपको वहाँ जाएंगे तो जो भी आपके इन्विजिलेटर रहेंगे उनसे आप पूछ लीजिएगा। ठीक है, सब कुछ वहाँ बताएंगे और लास्ट में हम भी आपको समझाते हैं। 2 घंटे का समय पता है, ओ एम आर सीट में गोला करना आपको पता है, मेंटल एबिलिटी और मैथ्स और क्या है लैंग्वेज के सेक्शन आता है ये भी पता है। आप क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अब जल्दी जल्दी, थोड़ा जल्दी अब स्टार्ट करेंगे क्योंकि एग्जाम नज़दीक आ गया ना, थोड़ा जल्दी करेंगे, कॉन्सेप्ट समझेंगे, आगे बढ़ेंगे। ठीक है, आगे बढ़ेंगे जल्दी जल्दी। ठीक है, अब इसको बताइए इसका आंसर क्या होगा। ऑड मैन आउट, पहला क्वेश्चन किससे है? ऑड मैन आउट। ठीक है, odd man out, odd man out. ठीक है, ऑड मैन आउट यानी असंगत को आपको पहचाना। तो इसमें असंगत कौन सा है, देखिए बताइए इसमें क्या हो रहा है। देखिए ये रेक्टेंगल है, इसके सामने रख दिया रेक्टेंगल, फिर ये ट्रायंगल है, इसको उल्टा करके रख दिया गया। अब ये क्या है, पेंटागन है, लेकिन ये सीधा जैसा पेंटागन है वैसे रख दिया गया। अब ये स्क्वायर है, दोनों क्या है सेम है, ठीक है, तो लेकिन इसको इसके सामने रखा गया। ये देखिए इसके ऐसा रखा, अगर इसको मान चलिए ऐसा रखा जाता।
ऐसे तो सही होता, सेम होता। ये देखिए तीनों ए बी और सी डी तीन लॉजिक सेम लॉजिक से हैं, ये उल्टा रखा हुआ था, सीधा रखा हुआ है इसमें, ऐसे आमने सामने रखना था, तो अपना आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन सी। ठीक है, अब ये वाला क्वेश्चन देखें हम सभी, यहाँ बताइए सेकंड और थर्ड का आंसर क्या आ रहा है। देखिए इसमें एक है सेकंड वाले में नेचर से संबंधित है और एक नेचर से संबंधित नहीं है। देखिए यहाँ पे क्या बादल सूर्य दिख रहा है आपको, पेड़ पौधे बादल दिख रहे हैं, ठीक है, सूर्य दिख रहा है, मतलब नेचर से नेचुरल है सब, प्राकृ-, प्राकृतिक है, प्रकृति से रिलेटेड है ये, जबकि नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन डी अलग है। अब इसमें देखिए क्या कॉन्सेप्ट लग रहा है, इसमें देखिए बीच में स्क्वायर है, बस स्क्वायर ऐसा घुमा, बस स्क्वायर को ऐसा घुमा दिया गया है, यहाँ भी स्क्वायर है, ठीक है, जबकि यहाँ गोल बना हुआ है, तो ऑप्शन ए अपना सही है। ठीक है, ऑप्शन ए सबसे अलग है। अब देखिए चौथे नंबर का क्वेश्चन देखें, इसमें क्या हो रहा है बताइए। इसमें सिंपल दिख रहा है, जिसके बीच में देखिए यहाँ पे ऐसा फील किया गया, यहाँ भी ऐसा है, बाकी सब में इसमें नहीं है, तो अपना यही अपना आंसर है, जो अलग है वही अपना आंसर है। ठीक है, ऑप्शन सी अपना आंसर है। अब हमने क्या कंप्लीट कर लिया, हमारा कंप्लीट हो गया ऑड मैन आउट। ठीक है, अब हम करेंगे सिमिलर फिगर। सिमिलर फिगर में कुछ भी नहीं करना है आपको, एक मैं बता देता हूँ, ठीक है, उसी को देखना है आप सभी को, सिमिलर फिगर। ठीक है, सेम टू सेम यहाँ देख के आपको बताना है कि आंसर क्या होगा। तो देखिए यहाँ बाल्टी रखी हुई है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ होना चाहिए, ठीक है, आठ होना चाहिए, और जैसा, ठीक है, तो आठ होना चाहिए और ऊपर से ऐसे पूरा कंप्लीट किया गया। देखिए यहाँ बीच में गैप है, काट दीजिए। यहाँ पे देखिए यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ कितने हैं टोटल, आठ है, ठीक है, यहाँ भी आठ है, यहाँ भी आठ है। तो अब देखिए नीचे भी तो दो है ना, तो यहाँ देखिए एक, यहाँ तीन हो गए हैं, तो इसको काटिए आप। अब बाकी दो होने चाहिए बराबर में, एकदम बराबर में है, ठीक है, तो एकदम बराबर में देखिए, और यहाँ पे देखिए इसके जो ये रख लगा हुआ है, देखिए इस साइड ऐसा भी तो होना चाहिए ना, यहाँ नहीं है, तो ऑप्शन डी अपना क्या है, करेक्ट आंसर है, ऑप्शन डी करेक्ट है, सेम टू सेम। अब उसी तरीके से आपको आंसर लिखना है सिक्स के, सेवन के और एट का आंसर सेम टू सेम। देखिए कौन सा ऑप्शन आ रहा है, ये सभी आप सभी के लिए होमवर्क समझिए, ठीक है, होमवर्क समझना है आप सभी को। इसी तरीके से जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे हम। देख लिए छः देख लिया, स-, सात का आंसर लिखना है आप सभी को, सेम टू सेम देखना, इसमें कोई लॉजिक नहीं है। यहाँ वहाँ jnv लिखा है तो यहाँ भी कहाँ पे jnv लिखा है, कौन से ऑप्शन में आप सभी को बता देना है, ठीक है। अब इसमें क्या पैटर्न को कंप्लीट करना है, पैटर्न को पूरा करना है, ठीक है, ठीक है, पैटर्न कंप्लीट करना है, पैटर्न से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब इसको बताइए इसमें क्या आएगा, तो जो यहाँ बना हुआ ऐसी बना दीजिए ना आप सभी, क्या दिक्कत है आप सभी को, ठीक है। यहाँ गोला ऐसे कीजिए, इसको कंप्लीट कर दीजिए और ऊपर की ओर ऐसा, तो कहाँ पे दिख रहा है आपको ऐसा ऊपर की ओर, ऑप्शन डी, ठीक है। देखिए जो बस कंप्लीट कीजिए आप, ऊपर थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा मैंने बनाया है लेकिन आप समझते हुए चलेंगे। अब देखिए फिर वैसा ही क्वेश्चन आ गया। अब इसमें क्या है, ये ऐसा बना हुआ है, इसको ऐसा कर दीजिए, ठीक है, ऐसा कर दिया, इसका ऐसा और ऐसा, तो कहाँ पे दिख रहा है ऐसा सब ऑप्शन आपको, ऑप्शन नंबर बी खत्म, क्योंकि ऐसा नीचे ट्रायंगल बना हुआ और बाकी किसी में नहीं है। ठीक है, अब इसको भी देखिए, इसको भी सबको आप फील खुद करेंगे तो हो जाएगा। ठीक है, ऐसे देखिए, ठीक है, जो यहाँ जो जो आएगा उस चीज़ को भरते हुए चलिए। ठीक, ये हो गया, और ये अब ये चीज़ें आपको कहाँ दिख रही है बताइए, इतना चाहिए हमको, कहाँ पे दिख रही है, ऑप्शन नंबर ए में? जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए में दिख रही है हमको, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। बस ऐसे ही करना है, कुछ भी नहीं करना है एक्स्ट्रा। ठीक है, अब यहाँ देखिए ये हुआ, यहाँ भी ऐसा कर लीजिए, पहले तो इसको कंप्लीट कीजिए, ऐसी लाइन खींच दीजिए, फिर यहाँ से ऐसी लाइन खींचिए, इसका ऐसा कीजिए, ऐसा कीजिए। अभी इतनी चीज़ें आपको कहाँ पे दिख रही है मुझे बताइए, कहाँ पे दिख रही है चीज़? ऑप्शन नंबर यहाँ इस साइड ऐसे ऐसा बी जो है बना हुआ इस side, option number A complete ना हो गया कंप्लीट। देखिए कितना सिंपल है। अगर आप नवोदय विद्यालय के लिए अभी एग्जाम देने वाले उनतीस तारीख को जो आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है, तो अर्जुन बैच लास्ट मुकाम, अब क्या लास्ट समय आ गया, लगभग चार हफ्ते रह गए हैं, तो आप अंतिम मुकाम देना चाहते हैं, जो जो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, जो चीज़ें आपके लिए क्लियर नहीं है, जिस चीज़ का आप टेस्ट देना चाहते हैं या जिस चीज़ के बारे में कॉन्सेप्ट समझना चाहते हैं, बहुत अच्छे से अर्जुन बैच के अंदर आपको सब कुछ पढ़ाया गया है नवोदय विद्यालय से रिलेटेड प्रॉपर गाइडेंस किस तरीके से आपको नवोदय विद्यालय में सिलेक्शन लेना है, तो आप अर्जुन बैच ज्वाइन कर सकते हैं। उनतीस अप्रैल को आपका एग्जाम होने वाला है। ठीक है, जो चीज़ें आपके लिए ज़रूरत है वही चीज़ आप इसमें यूज कर कीजिए। ठीक है, 2024 नेक्स्ट ईयर के लिए अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा नवोदय अल्फा बैच है। सैनिक नौ नेक्स्ट ईयर 2024 के लिए आप sainik school की तैयारी करें। Sainik school का एग्जाम कब होगा नेक्स्ट ईयर बच्चे पूछे तो जनवरी में। क्या है, अगर नॉर्मल प्रोसेस जो चलता है तो जनवरी में हो जाएगा आपका एग्जाम, जनवरी 2024 में आपका दो नेक्स्ट ईयर का sainik school का एग्जाम होगा क्लास सिक्स के लिए। ठीक है, इसमें complete video lectures, exercise question, chapter test, Telegram group सबकी सुविधा है। अब एग्जाम नजदीक आ गया तो सबसे ज़्यादा वैल्यू किसकी बढ़ जाती है, MODEL PAPER की। 50 MODEL PAPER यानी 4000 क्वेश्चन, तो MODEL PAPER सॉल्व कर लिया फिर कुछ भी नहीं बचता। ठीक है, इसमें आप पीडीएफ देखिए, पीडीएफ से आप क्वेश्चन सॉल्व करते जाइए। ठीक है, वीडियो सॉल्यूशन मिलेंगे, जो भी समझ नहीं आया उसका वीडियो सॉल्यूशन, एक एक MODEL PAPER यानी पूरे 50 model paper, Hindi medium English medium दोनों उपलब्ध है। और साथ में इसमें क्या है आपको वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन होंगे। और इसका क्या बच्चों का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे ढंग से बच्चे तैयारी कर पाते हैं। सब कुछ आपको मिलेगा द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर। दस मॉक टेस्ट है नवोदय की, जब आप एग्जाम हॉल में जाए तो आप प्रेशर फील ना करें, मॉक टेस्ट की सुविधा इसमें दस मॉक टेस्ट, जब आप मेन एग्जाम देंगे वो ग्यारहवां टेस्ट होगा आपका। ठीक है, तो इसी तरीके से समझते हुए हमको चलना है। तो देखिए दस मॉक टेस्ट हो गए, इसमें भी आपको दो घंटे का ही समय मिलेगा ताकि आप टाइम मैनेजमेंट कर सकें और बहुत ही अच्छे ढंग से आप कंप्लीट करें। ठीक है, अनलिमिटेड अटेम्प्ट है इसमें, टाइमली टेस्ट बताया, सिलेबस बेस्ड क्वेश्चन।
रैंकिंग होगी आपकी कि आप कितने रैंक या कितने पानी में है, कितनी तैयारी कर रहे हैं सही से, यार दूसरे अप्रोच की आवश्यकता है। सैनिक का है सिक्स का मॉक टेस्ट, तो इसमें ढाई घंटे का समय मिलेगा, क्योंकि सैनिक के पेपर में जैसा पेपर होगा उसी तरीके से सब कुछ रेडी किया गया है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ आप जरूर इनरोल करें दोनों में और बहुत अच्छे ढंग से तैयारी करें। कोर्स से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो six two six zero three double eight three six one पर कॉल करें। कूपन कोड मैं आपको दे देता हूँ alpha ten, alpha ten coupon code apply करके आप कोर्स पर दस प्रतिशत की छूट पा सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रहेंगी आपको कि आपको सबसे ज़रूरी आपके लिए मॉक टेस्ट और MODEL PAPER बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो उसमें इनरोल करके अपनी तैयारी को बहुत अच्छे ढंग से करें, क्योंकि उसमें जिस पैटर्न में आपसे सब कुछ पूछे जाते हैं क्वेश्चन, उसी तरीके से सब कुछ पढ़ाया गया। एक MODEL PAPER नहीं, आपको एक ही जगह क्या होता है यूट्यूब पे आपको MODEL PAPER मिल जाएंगे, लेकिन एक जगह क्या है बार बार करेंगे। इससे अच्छा तो सिंपल से एक प्रोसेस है कि drone school के ऐप के अंदर जाइए आप, पूरे MODEL PAPER एक जगह है, सॉल्यूशन एक जगह है, इधर उधर ज़्यादा टाइम वेस्ट करने का अब समय नहीं रह गया ना, तो जल्दी से जल्दी इनरोल करें और तैयारी अपनी बहुत ही अच्छे से अंतिम मुकाम दे तैयारी को। Telegram group है अपना, देख लीजिए, यहाँ पे सभी बच्चे होंगे, Navodaya underscore Sainik underscore six, Navodaya underscore Sainik underscore ninth. Description में भी लिंक दे दूंगा, इसमें सभी बच्चे होंगे, बच्चों के डाउट आएंगे, नए क्वेश्चंस आएंगे, कुछ आप सॉल्व करेंगे, कुछ बच्चे सॉल्व कर देंगे, आपके ही एज के बच्चे होंगे जो तैयारी कर रहे हैं। साथ में कुछ समझ नहीं आए तो हम तो हैं वहाँ, टीचर भी रहेंगे और उससे रिलेटेड क्वेश्चन बना के यूट्यूब पर वीडियो डाल देंगे ताकि आपको सभी को डाउट क्लियर हो जाए, ठीक है। समझ आ गया? तो सबसे जरूरी चीज क्या बताई मैंने, MODEL PAPER और मॉक टेस्ट बहुत जरूरी है, ठीक है, आप सभी की तैयारी के लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, पढ़ाई पर आते हैं। यहां बारह क्वेश्चन कर लिए थे पैटर्न के, आप पैटर्न हो गया कंप्लीट। अब देखिए सीरीज, सीरीज के क्वेश्चन करें, चलिए सीरीज के क्वेश्चन करते हैं। ये तो सिंपल सा है, देखिए तीन है, इधर ऐसा करके चार कर दिया गया, एक दो तीन चार पाँच है, तो इसको इस साइड घुमा दीजिए, छह कर दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, तो छः हो गया। सिंपल क्वेश्चन है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या बना हुआ है, अपना स्क्वायर है, उसको भाग में बांट दिया गया है, यहाँ एक, यहाँ एक, एक फील था, एक स्क्वायर अगल बगल कर दिया गया, तो यहाँ भी एक फील है तो उसके अगल बगल इधर इधर कर दीजिए। कौन से ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी, बस वही है ना, बीच में है तो इसके अगल बगल कर दिए, वहां है तो उसके अगल बगल कर दीजिए, सिंपल सा, ठीक है। तेरह हो गया, पंद्रह नंबर, अब हम करें चौदह नंबर और सोलह नंबर, ठीक है। अब इसको देखा जाए, अब इसमें क्या हुआ, देखिए ऐसा हुआ, अब ऐसा हुआ, अब ऐसा हुआ, तो लास्ट में कैसा होगा, ऐसा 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 हो जाएगा ना, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अभी ये वाला देखिए, ये क्वेश्चन किसको समझ में आया ईमानदारी से बताइएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन जो सॉल्व कर लिया ना उसका सिलेक्शन पक्का है, समझिए। देखिए यहाँ क्या हो रहा है, हैज है, परसेंटेज है और ट्रायंगल है। अब इसको ऐसे बिखेर दीजिए आप, ठीक है। देखिए तीनों ऐसे सीक्वेंस में है तो रहेगा आपका ऐसा ही। देखिए पहले हैज था तो हैज है, फिर क्या है परसेंटेज है, फिर ट्रायंगल है। अब हैज क्या गया, ऊपर गया, ये कोने में गया परसेंटेज, और ये वाला ऐसा आ गया, ठीक है। अब यहाँ भी, भी ऐसे ही है, तो जो भी टूटेगा इसी सीक्वेंस में ऐसा रहेगा, इस साइड नहीं हैज रहेगा, ऊपर नहीं ट्रायंगल रहेगा, इधर हैज रहेगा और इधर परसेंटेज रहेगा, ऐसे ही दिखेगा। कहाँ दिख रहा है आपको? देखिए अब क्या हुआ था, जो ट्रायंगल था वो क्या हो रहा था, मतलब कोने में नहीं जा रहा था, कोने में कौन सा जा रहा था, केवल परसेंटेज, ठीक है, परसेंटेज कोने में जा रहा था, तो ये कोने में आ जाएगा, यहाँ पे परसेंटेज आ जाएगा, ठीक है, और ये नीचे आ जाएगा और ये इस साइड चला जाएगा। तो कहाँ दिख रहा है ऑप्शन, ये नंबर देखिए ऐसा है ना, देखिए सबसे शुरू ट्रायंगल दिख रहा होगा, उसके बगल में आपको दिख रहा होगा हैज, उसके बगल परसेंटेज, उसके ऊपर हैज, देखिए ट्रायंगल परसेंटेज हैज, तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट है, ठीक है। अब इसको देखें, ये क्या है, सादृश्यता, इसका संबंध किसका है, एनालॉजी, ठीक है, एनालॉजी, एनालॉजी के क्वेश्चन है, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। अब इसमें देखिए, इसमें कौन सा आंसर आ रहा है आप सभी को बताइए। पहले सत्रह और उन्नीस को कर लेते हैं। अब इसमें देखिए क्या हो रहा है, ये ऐसा था, ठीक है, अब कैसा हुआ बोलिए, इसको क्या कर दिया गया, उल्टा कर दिया गया, उल्टा यानी यहाँ मिरर रख दिया गया ना, मिरर, ठीक है, तो ऐसा हो गया। अब इसको ऐसा कर दीजिए तो ये ये चीज़ है जो ऊपर चली गई। अब इसमें जो ये वाली चीज़ जो है, ये वाली चीज़ ऊपर की ओर दिखेगी, ये नीचे की ओर, ऐसा यहाँ कुछ वहाँ रख दीजिए, दर्पण रख दीजिए, ठीक है, तो ऊपर की ओर केवल एक में दिख रही है, तो अच्छा यहाँ पे रुकिए, दो में दिख रही है ना, तो ये दोनों गलत। अब ऑप्शन सी और डी में एक आंसर सही है, आप कैसे पहचानेंगे बताइए। नीचे की ओर देखिए ये ऐसा खुला हुआ है, तो ऊपर की ओर, नीचे की ओर खुला हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ मिरर है तो ऐसा ऊपर की ओर खुल जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट क्यों हुआ, क्योंकि इस साइड खुला हुआ है तो ये सेम टू सेम तो नहीं आएगा, ये भी तो घूमेगा ही ना, तो ऑप्शन नंबर डी। अब इसको देखिए, इसमें क्या हो रहा है कि क्या है, स्क्वायर है, स्क्वायर है तो यहाँ पे चार कितना होता है स्क्वायर में, चार साइड होती है ना, चार भुजा है और इसमें तीन भुजा हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एक दो तीन चार पाँच है, यहाँ पांच भुजा है तो जो भी आएगा इसमें चार भुजा हो गई, ठीक है, एक कम होते जा रहा है, माइनस एक, यहाँ भी माइनस एक, ठीक है। अब यहाँ देखिए लाइनें कितनी है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, तो यहाँ एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, लाइन एक बढ़ती जा रही है, तीन से चार हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे दो लाइन है तो यहाँ तीन लाइन हो जाएंगे, ठीक है, और बन जाएगा चार, चार भुजाओं से घिरी हुई आकृति चतुर्भुज, और इसमें देखिए ये तीन, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट है। एक चीज कम हो रही है तो एक चीज बढ़ रही है, ठीक है। अठारह नंबर और बीस नंबर का देखें, ये तो सिंपल सा है, इंटू टू करना है, one point two into two, two point four, two point four into two, four point eight, ठीक है, आंसर आ गया, सिंपल सा है। इसको देखिए, इसमें क्या हो रहा है, दो, ठीक है, दो, देखिए यहाँ दो तीर का निशान है तो उसके बीच में एक ऐसा आ गया, अब इसमें है तो यहाँ भी, भी एक ऐसा ऐसा आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट है। सिंपल सिंपल क्वेश्चन, अब थोड़े जल्दी सॉल्व करने की आदत डालनी है, क्योंकि हम धीरे धीरे अब जो समझाऊंगा अलग से जो क्वेश्चन लेके आऊंगा सबके लिए सुनिए।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जैसे एक एक चैप्टर, जैसे ऑड मैन आउट के पचास क्वेश्चन, हर चीज़ के पचास पचास क्वेश्चन, किसी के सौ सौ क्वेश्चन, एक ही टॉपिक के ना, पेपर कटिंग के, फोल्डिंग के, पेपर कटिंग फोल्डिंग के एक हो गए, ठीक है, एम्बेडेड फिगर के, स्पेस विजुअलाइजेशन के, सिमिलर फिगर के, तो सिमिलर फिगर के भी ले आऊँगा, ठीक है, देखना सीख जाएंगे वैसे, ठीक है। और आपकी सीरीज के, एनालॉजी के, सबके मैं सौ सौ क्वेश्चन, पचास पचास क्वेश्चन लेकर आऊँगा, ठीक है। इसको कंप्लीट करना है तो क्या बताया था मैंने, ये बताइए क्या बताया था? ज्यामितीय आकृति ज्योमेट्रिकल फिगर है, तो इसमें क्या है, आप जो चीजें क्या है ज्योमेट्रिकल फिगर में क्या क्या आ सकते हैं आपके, स्क्वायर से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, सर्कल से रिलेटेड आ सकते हैं, ट्रायंगल से रिलेटेड, पेंटागोन, हेक्सागोन, ठीक है, उससे रिलेटेड आ सकते हैं। तो वो चीजें क्या है, उसके भाग को अलग कर दिया गया, तो टोटल जोड़ के हमको वही आकृति बनानी है, तो आकृति तो हम बना सकते हैं ना। ये देखिए इसका आंसर हो गया, इतना आना चाहिए। अब ये खोज लीजिए कहाँ दिख रहा है, ये होगा नहीं छोटा सा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर सी। अब इसको क्या पलट भी सकते हैं, देखिए ये भाग ऐसा इधर जुड़ रहा है लेकिन उसको क्या है घुमा के रख, तो हमको ऐसे घुमा के लगा सकते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, सी। अब इसमें देखिए, ये देखिए ये भी ऐसे ही बना हुआ है, तो यहाँ देखिए इतना आंसर आएगा, कहाँ पे दिख रहा है बताइए मुझे। ये देखिए ये तो आएगा नहीं क्योंकि यहाँ पे कोना नहीं है, ठीक है, ये भी नहीं आएगा। अब दो बज गए केवल, ये देखिए छोटा सा हो गया, ये नहीं आएगा, ऑप्शन नंबर डी। बस कंप्लीट करते जाना है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। दे दूं क्या एक दो होमवर्क लेंगे होमवर्क बताइए आप सभी, ठीक है। चलिए तेईस नंबर का क्वेश्चन होमवर्क है और चौबीस नंबर का क्वेश्चन होमवर्क है। इसमें ज़्यादा दिक्कत आती है इसीलिए मैं होमवर्क दे रहा हूँ ताकि आप सभी देखें। मैं कमेंट बॉक्स में देखता हूँ आप सभी के जो कमेंट आते हैं ना, बच्चों को देखता हूँ, उसी के बेस पे लेकर आता हूँ, क्योंकि सब इतने सारे बच्चों के रिप्लाई करना पॉसिबल है नहीं, ठीक है, क्योंकि आप ही के लिए हम कंटेंट लगातार तैयार कर रहे हैं सब कुछ, तो ठीक है, तो मैं आपके कमेंट देखता हूँ, उस हिसाब से मैं आपके लिए वीडियो लेकर आता हूँ। तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए जो चीज़ आपको ज़रूरत है, जो सब, ठीक है। अब देखिए ये है, तो जो ये वाला पार्ट है ये क्या आ जाएगा, इस साइड आ जाएगा और उससे कनेक्ट रहेगा ये चीज़, ठीक है। तो देखिए ऐसा घुमा दीजिए, ये सामने है दर्पण के, तो ये चीज़ सामने आ जाएगी। तो देखिए ये होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि ये इस साइड से कनेक्ट होना चाहिए ना, इस साइड से कनेक्ट कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी, खत्म। ये तो उल्टा हो गया, ये तो होगा नहीं। अब केला देखिए, यहाँ पे केला है अपने सामने, बनाना, ठीक है। अब इसको करना है आपको नीचे मिरर है तो इसको नीचे साइड कर दीजिए, तो ये जो कोना है वो नीचे ही रहेगा और ये वाला जो इस साइड आएगा। तो देखिए ये वाला जो है वो मिरर इधर है तो ये वाला पार्ट ऊपर आना चाहिए, तो ये वाला पार्ट ऊपर आ जाएगा और वो जो ये लग वो नीचे साइड आ जाएगा। तो इसमें दो ऑप्शन में लग रहा है, ये काट दीजिए, ये काट दीजिए, ऑप्शन सी या डी में से कोई एक हो सकता है, ठीक है। अब जब ये वाला जो पार्ट है वो इस साइड तो है ना, इस साइड, तो जब इसको नीचे करेंगे तो इसी साइड तो रहेगा, उस साइड तो नहीं चला जाएगा, बस ये वाला पार्ट ये जो है ऊपर चला जाएगा और ये नीचे आ जाएगा, और जो साइड जिस साइड है वो ऐसे ही तो आएगा ना नीचे, हाँ, तो ये इस साइड कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट है, ये उस साइड चला गया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। अब इसमें देखें, इसमें जो गोला है वो क्या है, दर्पण के सामने है, दर्पण के तो गोला सामने आ जाएगा, गोला सामने आ गया, ऑप्शन नंबर बी।
अब इसमें देखिए ये चीज़ें हैं, अब इसमें बताइए कौन सा आंसर होगा। इसमें आप सभी को क्या है, होमवर्क बताना है। तो सिंपल सा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, ए, क्योंकि दोनों साइड से सेम है तो ऐसा घुमाएंगे तो भी ठीक है। इसमें देखिए, लेकिन ये क्वेश्चन में मिस्टेक लग रही है मुझे। मिस्टेक इसलिए लग रही है क्योंकि देखिए यहाँ पे थोड़ी सी जगह यहाँ पे आपको खाली दिख रही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तो मुझे गलत है क्योंकि उस साइड आएगा तो फिर यहाँ जगह बचनी चाहिए, सेम टू सेम कर दिया, ये क्वेश्चन रॉन्ग है, ठीक है, क्वेश्चन ही रॉन्ग है हल्का। लेकिन अगर नॉर्मल वे में जाएं इसको बराबर मान जाए तो यही आंसर आएगा, लेकिन ये क्वेश्चन में थोड़ी गलती है अगर, अगर आप निकालना चाहें तो, ठीक है। तो हम गलत क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे। अब देखिए ये, ये वाला देखिए आप सभी, ये यहाँ से क्या था, सर्कल बीस से काटा गया, फिर इससे और बीस से मोड़ दिया गया। अब इतना ये पार्ट आया तो ये चारों तरफ आ जाएगा क्योंकि चार बराबर भागों में बांटा गया, एक भाग ऐसा फिर एक ऐसा, तो चार बराबर भाग, तो जो चीज़ यहाँ है जो ऐसे ही तो खुला ही रहेगा। देखिए ये यहाँ खुला हुआ दिख रहा है और यहाँ तो चारों तरफ आना चाहिए, तो एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। अब देखें इसमें इकतीस नंबर का क्वेश्चन क्या है, इकतीस नंबर का क्वेश्चन क्या है बताइए इसको। ये क्या था, बर्फी शेप में है, बीच से मोड़ा गया, फिर एक और चार बराबर भाग बटा। अब यहाँ ऐसा खुला हुआ होना चाहिए, और क्योंकि चार बराबर भागों में बांटा तो चारों तरफ ऐसे ही होगा, यहाँ ऐसा तो यहाँ ऐसा होगा, मतलब ऊपर की ओर खुला रहेगा। ये इस साइड खुला है तो पार्ट काट दीजिए ऐसा ऊपर, हाँ ये हो सकता है और एक ये हो सकता है, इसको काट दीजिए, ठीक है। दो ऑप्शन बी हो सकते हैं या फिर ऑप्शन डी हो सकता है। अब इसमें से हमको एक चुनना है, ठीक है, तो चारों तरफ ऐसा खुला हुआ होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे ये सीधा है, ठीक है, तो यहाँ पे अगला जब खुलेगा तो ऐसा होगा, फिर ऐसा होगा, फिर ऐसे, यहाँ मतलब बीच में स्क्वायर बनेगा। इसमें बर्फी शेप बन रहा है, इसको भी काट दीजिए, ये स्क्वायर बन रहा है, ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट है, ठीक है, समझ आ रहा है ना, ठीक। इकतीस, अब देखा जाए, अब इसको सॉल्व करें, बताइए इसका आंसर क्या हो रहा है। अच्छा और जूम करके दिखा दूं क्या, ठीक है। अब बताइए इसमें क्या है, पेंटागन है, ठीक है, पेंटागन। अब उसको बीच से मोड़ा गया, फिर उसके ऊपर वाले पार्ट को इधर ले आया गया, ठीक है, इधर ले गया, तो जब इसको ऐसा इधर मोड़ा गया, इसको यहाँ से शेप से काट दिया गया। अब ऊपर ले जाएंगे तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में एक बन जाएगा और इधर भी बन जाएगा, और अपने पास जिस शेप में है वैसा तो रहेगा ही। तो सिंपल सा आंसर दिख रहा है ऑप्शन नंबर कौन सा। बाकी देखिए ना, ऐसा जब है अपना तो ऐसा ही रहेगा, बाकी किसी में ऐसा दिख रहा है क्या, नहीं ना, तो काट दीजिए शुरू से। ये उल्टा क्यों हुआ है जबकि वैसे ही रहेगा। ऑप्शन नंबर अपना डी बिल्कुल सही है, है ना, डी सही, हाँ ठीक। अब देखें इसमें, इसमें क्या है, फिर से देखिए ये हेक्सागोन है, हेक्सागोन को बीच से मोड़ा गया पेपर को, फिर इसके बाद ऐसा फिर बीच से मोड़ा गया तो चार भागों में बटेगा। अब यहाँ से गोला कर दिया गया, जब गोला किया गया तो चार जब भागों में बटा हुआ है तो यहाँ तो पूरा गोला तो बन ही जाएगा। पहली कंडीशन कि ये पूरा गोला बनेगा, ठीक है, पूरा गोला हमने बना दिया। अब जब खुलेगा तो एक यहाँ पे भी तो बनेगा ना, जो चीज़ यहाँ हुई है वो एक यहाँ पे एकदम पास में बनेगी उसके, ठीक है, क्योंकि जस्ट ऐसा खोला जाएगा तब तो ये भाग कंप्लीट होगा ना। जस्ट देखिए ये जितने नज़दीक है उतने ही नज़दीक ऐसा खोला जाएगा और उस, उस साइड भी यहाँ पे भी ऐसा बन जाएगा। तो कौन से डायग्राम में ऐसा दिख रहा है आप सभी को जो पास पास है? देखिए यहाँ तो अल-, यहाँ तो बना ही नहीं है, जहाँ पे है इसको काट दीजिए, यहाँ भी नहीं है, यहाँ ऐसे खुलेगा तो यहाँ भी बनना चाहिए। यहाँ देखिए ज़्यादा डिस्टेंस ज़्यादा हो गया, इतना दूर नहीं बनेगा ना, इतना दूर नहीं बनेगा। देखिए ये दो, ये अपना सही है, इसके सामने दो बन जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट है। इसको जोड़िए तो सिंपल सा, इसको जोड़ने पर सिर्फ जो सबसे अच्छा दिख रहा होगा और नीचे यहाँ पे आए तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल अपना करेक्ट है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। अब इसमें देखें, इसको कंप्लीट कीजिए, इसको जोड़िए, इसको अगर आप जोड़ के बता दिए तो मैं मान जाऊंगा कि आपका सिलेक्शन पक्का है। सिलेक्शन पक्का है मतलब आपका दिमाग तेज हो रहा है, ठीक है, समझ रहे हैं चीज़ों को। अब ये चीज़ है तो ये ऑप्शन क्यों नहीं हो सकता, देखा जाए यहाँ तक ठीक है, और ये सीधा यहाँ से होना चाहिए, सीधा होना चाहिए था। देखिए ये सीधा है ना, तो ये काट दीजिए। और कौन सा है, देखिए यहाँ पे बीच में ऐसी लाइन भी है, नहीं ये भी नहीं हो रहा है, ये तो हो ही नहीं सकता। ये देखिए यहाँ पे ये हो रहा है, समझ गया मैं, ये हुआ, इतना पार्ट अलग है। मैं अभी आपको कलर करके बताता हूँ, समझ गए दो भाग कौन कौन से हैं। अब इसको क्या करना है आपको, ऐसे घुमा देना है ना आपको, इस साइड ऐसा घुमाइए इसको, जो इस ये वाली चीज़ है उसको ऐसा घुमाएंगे तो आपको सेम टू सेम लगने लगेगा, ठीक है, ये वही चीज़ है, है ना, ये चीज़, तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट है। अब इसको जोड़ के आपको बनाना है और इसको जोड़ के बनाना है, ठीक है। तो 35 नंबर का आपके लिए क्या हो गया, होमवर्क हो गया, ठीक है। अब इस 36 नंबर का क्वेश्चन बताइए, इसका क्या होगा, जो सबसे अच्छा दिख रहा होगा सबसे सेफ में उसी को आप आंसर लगाइए, सीधा आगे बढ़िए, ऑप्शन नंबर बी। अब इसको आप खोज सकते हैं, देखिए कहाँ कहाँ पे उसके पार्ट हैं, देखें क्या, चलिए आप बोल रहे हैं देखते हैं। ये बीच में ये पार्ट आ जाएगा ऐसा यहाँ तक, ठीक है, एक, अब एक पार्ट आ जाएगा आपका यहाँ से, यहाँ से, ठीक है, एक पार्ट आ जाएगा आपका यहाँ से, ये ऊपर की ओर, ठीक है, ऐसा इस शेप में, एक गलत हो जा रहा है, एक सेकंड रुकिएगा, ठीक है, ये ऐसा हो जाएगा और एक पार्ट आपका ऐसा ऊपर की ओर हो जाएगा, बाकी ये सेम टू सेम है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो गया। अब ये कौन सा आ गया आपका एम्बेडेड फिगर, ठीक है, क्या है, Embedded figure, embedded figure ये चीज़ है किसी चारों में से किसी एक आकृति का पार्ट है, वही बताना किस आकृति में सेम टू सेम है ऐसा। तो आप सभी बता देंगे। तो option number A, option number A ही दिख रहा है हमको, ठीक है, ठीक है ना, यही। और कहीं दिख रहा है क्या ऐसा? नहीं ना, तो ख़त्म बात। अब इसको ढूंढिए, मुझे बताइए अड़तीस नंबर का ढूंढ के बताइए, केवल एक ही में तो लग रहा है मुझे ऐसा। ये देखिए ऑप्शन नंबर डी। अब ये ढूंढिए बताइए, ये तो सिंपल से एक ही जगह दिख रहा है, और देखिए दो में दिख रहा है ना, या ऑप्शन ए में भी ऑप्शन डी में भी, तो हमको कौन सा चाहिए? देखिए किस साइड छोटा है किस साइड बड़ा है, इधर क्या है, इधर ऊपर बड़ा होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए, यहाँ केवल नीचे से ऐसा है ऊपर बड़ा है इस साइड, हमको चाहिए ऑप्शन डी, ठीक है। अब चालीस नंबर का ये ढूंढ के बताइए, चलिए ये ढूंढिए, ये कहाँ मिल रहा है आप सभी को, ये भी मिल गया सिंपल सा, यहाँ से ऐसा स्टार्ट किए और यहाँ से ऐसा, ठीक है, हाँ यहाँ से ऐसा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। देखिए मेंटल एबिलिटी पूरा कंप्लीट कर दिया हमने जल्दी जल्दी समझते हुए, जो जो क्वेश्चन होमवर्क दिया उसको बिल्कुल होमवर्क बताना है आप सभी को। देखिए 144 का पाँच बटे बारह, एक सौ चवालीस का पाँच बटे बारह मतलब एक सौ चवालीस गुणित पाँच बटे बारह करें, बारह के पहाड़ा में बारह बार में आता है तो बारह बारह हम कटा दिया, ठीक है, तो बारह पंचे गुणित बारह पंचे साठ आ गया। तो पूछा है जो साठ है अपना आंसर आया, दस के पाँच गुने से कितना अधिक है, दस का पाँच गुना यानी दस का पाँच से गुणा कीजिए, दस पंचे पचास, तो साठ दस साठ दस के पाँच गुने यानी पचास से कितना अधिक है, दस अधिक है, पचास से कितना अधिक है, साठ दस के पांच गुने यानी पचास से कितना अधिक है, दस अधिक है, तो अपना आंसर आ गया दस, ऑप्शन नंबर ए। सिंपल सा बस समझते हुए चलना है। किस संख्या को उन्नीस से भाग देने पर उन्नीस भाग फल तथा नौ शेष फल बचता है, ठीक है, भाज्य बराबर जानते हैं आप सभी, भाजक गुणित भागफल धन शेषफल, ठीक है, शेषफल को क्या बोलते हैं, रिमाइंडर बोलते हैं, भागफल को कोसेंट बोलते हैं, ठीक है, भाज्य को बताइए, भाजक जो होता है उसको डिविजर कहते हैं जिससे भाग दिया जा रहा हो, ठीक है, और भाज्य को क्या बोलते हैं, डिविडेंड बोलते हैं, ठीक है, भाज्य को क्या बोलते हैं, ये हो गया आपका डिविडेंड, डिविजर और एक कोसेंट और ये हो गया रिमाइंडर, ठीक है। तो भाज्य बराबर किस संख्या को उन्नीस से भाग दें, उन्नीस से भाग देने में तो जिससे भाग दिया जा रहा है नहीं भाजक, भागफल उन्नीस, ठीक है, प्लस शेषफल नौ, तो उन्नीस का उन्नीस गुणित उन्नीस यानी उन्नीस का वर्ग होता है तीन सौ इकसठ। कुछ चीज आप वर्ग पच्चीस तक याद करके रखिए, बहुत काम आएगा, ठीक है, प्लस नौ, तीन सौ इकसठ प्लस नौ, तीन सौ सत्तर, ऑप्शन नंबर डी अपना सही है, ठीक है। अब देखिए इसको करना है आप सभी को मान ज्ञात करना है, तो पच्चीस और पंद्रह का लसा निकालना है, तो सिंपल सा मुझे पता है पचहत्तर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए आप लगातार सॉल्व करेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। यहाँ तीन पच्चीस पाँच पाँच पाँच, यहाँ एक बार में गया, फिर यहाँ से पाँच और ये एक बार में, तीन पंचे पंद्रह पंचे पंद्रह पंचे पचहत्तर, इसका आ गया लसा, यानी कि एलसीएम आ गया। एलसीएम क्या होता है? वह छोटी सी छोटी संख्या जो इन दोनों के, इन दोनों में जितनी भी संख्या रहे उनके पहाड़े में आए, दोनों के पहाड़े में आए, उसे हम क्या कहते हैं? एलसीएम कहते हैं। वह छोटी से छोटी संख्या जो इन दोनों के पहाड़े में आए उसे एलसीएम कहेंगे। और एचसीएफ क्या होता है? वह बड़ी सी बड़ी संख्या जो दोनों को डिवाइड कर दे, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों को पूर्णतः डिवाइड कर दे, वह वह संख्या क्या है? एचसीएफ। और ये क्या है? वह छोटी से छोटी संख्या जो दोनों के पहाड़े में आए, ठीक है। पचहत्तर, तो पंद्रह पंचे पचहत्तर और सात पंचे पैंतीस माइनस पच्चीस तिया, तीन बार में जाएगा, तीन निया सत्ताईस, तो आठ बजे पचहत्तर कहीं दिख रहा है क्या आप सभी को? ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट है। निम्न में से कौन सी संख्या तेईस से विभाजित है बताइए? निम्न में से कौन सी संख्या, तो इसमें तो क्या होगा, आप ज़्यादा इसमें दिमाग तेईस वाला क्वेश्चन इतना हार्ड नहीं आएगा, तो नॉर्मल आप समझिएगा, सबको डिवाइड करके देख लीजिएगा, सिंपल सा। देखिए तेईस दूनी कितना होता है, तेईस दूनी तेईस के तेईस गुणी दस कीजिए, तेईस गुणी दस दो सौ तीस हो गया, दो सौ इक्यासी करीब है ना, तो बच गया कितना, बाकी इक्यावन, तेईस के पहाड़े में इक्यावन जोड़ा नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा। अब इक्यासी देखिए, तेईस तिया होता है उनहत्तर, तो एक जीरो मतलब तीस, और बच गया इक्यानवे, तेईस के पहाड़े में तेईस नहीं आएगा, ठीक है, नहीं आएगा ना, तेईस चौक बयानवे होता है, कितना होता है बयानवे, तो यहाँ पे दो रहता तो आ जाता है आंसर, लेकिन यहाँ एक है तो ये भी गलत। इक्यासी देखिए, तेईस का पहाड़ा पाँच बार पढ़िए तो कितना आता है एक सौ पंद्रह, तो अब इसको पचास से कीजिए तो ये ग्यारह सौ पचास, अब इससे कितना कम है उनहत्तर कम है, तो तेईस के पहाड़े में उनहत्तर आता है कि तेईस या उनहत्तर, हाँ तो ये कितने बार में जाएगा आपका सैंतालीस बार में, ठीक है। तो आंसर कौन सा है एक हज़ार इक्यासी। ऐसा करके देखना। अब भाज्य गुणनखंड मतलब वही लसा निकालिए आप, वही प्रोसेस कीजिए, वो एक सौ छप्पन यहाँ लिखिए और देखिए अठहत्तर बार में गया, फिर दो से उनतालीस में गया, तीन से तेरह बार में गया, ठीक है, फिर यहाँ तेरह बार में एक आना, एक आने तक, तो दो गुणित तीन गुणित तेरह, दो गुणित दो गुणित दो गुणित तीन गुणित तेरह, ऑप्शन नंबर एक अपना सही है, ठीक है। ऐसे ही सॉल्व करना है, देख के आप धीरे से नॉर्मल पॉज करके देखें जहां मैं सॉल्यूशन बता रहा हूं। अब देखिए डेढ़ किलोग्राम तो तथा 500 ग्राम का लसा निकालना है, एलसीएम निकालना है, ठीक है। एलसीएम किसका निकालना है, डेढ़ किलोग्राम। दोनों को आप सेम यूनिट में करें ना, एक ग्राम में एक किलोग्राम में, तो ग्राम में ही बदल देते हैं, तो ग्राम में बदल लेना, ठीक है, ग्राम में बदल लेते हैं। तो ग्राम में बदलेंगे तो एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम, एक के जी बराबर कितना होता है एक हज़ार ग्राम, ठीक है। तो डेढ़ के जी बराबर डेढ़ पंद्रह सौ, डेढ़ हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया पंद्रह सौ और पाँच सौ का आपको लसा ज्ञात करना है, तो कर सकते हैं ना हम पंद्रह सौ पाँच सौ का लसा, बिल्कुल। बताइए कितना आएगा जो दोनों के पहाड़े में आए। देखिए यहाँ पे करते हैं, सात सौ पचास, ढाई सौ, तीन सौ पचहत्तर, एक सौ पच्चीस, ठीक है। यहाँ से तीन बार में दें तो कितने बार कितना जाएगा, एक सौ पच्चीस, और ये यहाँ पे एक सौ पच्चीस ही रहेगा। पाँच से करें अब तो पच्चीस, अब तीन से नहीं जाएगा ना क्योंकि, ठीक है, पच्चीस, यहाँ भी पच्चीस आ गया, फिर यहाँ पाँच से करें तो यहाँ पाँच, यहाँ पाँच, ठीक है, एक आने तक एक एक आ गया। तो देखिए ऊपर से दो दूनी चार, चार दूनी चार तिया बारह, बारह पंचे साठ, साठ पंचे साठ पंचे तीन सौ, तीन सौ पंचे तीन सौ गुणित पाँच बराबर पंद्रह सौ, यानी पंद्रह सौ आ जाएगा, पंद्रह सौ ग्राम, ठीक है, इसका लस आएगा पंद्रह सौ ग्राम मतलब डेढ़ किलो। अभी कन्वर्ट किया ना तो ऑप्शन नंबर डी अपना एलसीएम है पंद्रह, ठीक है, एलसीएम ही पूछा था ना, ठीक है। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे छह सौ से गुणा करने पर पूर्ण वर्ग बन जाए। हमको पता है छः छः अड़तालीस सौ पूर्ण वर्ग नहीं है, नौ छः छः नहीं है चौवन यानी चौवन सौ पूर्ण वर्ग नहीं है, छः छः का छत्तीस सौ क्या है पूर्ण वर्ग है। किसका, साठ गुणी साठ करेंगे तो क्या आता है पूर्ण वर्ग, ठीक है, ठीक है। चलिए हो गया ये। इसका आपका निकाल के भी देख सकते हैं इसको, हाँ जो जाएगा उससे गुणा कर दीजिए जितनी आपको जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्स आ गया, छत्तीस, ये नॉर्मल याद रखिए ना, दस का वर्ग सौ, बीस का वर्ग चार सौ, ठीक है, तीस का वर्ग नौ सौ, चालीस का वर्ग सोलह सौ, पचास का वर्ग पच्चीस सौ और छत्तीस साठ का वर्ग छत्तीस सौ, सत्तर का वर्ग उनचास सौ, अस्सी का वर्ग चौंसठ सौ, नब्बे का वर्ग इक्यासी सौ और सौ का वर्ग दस हज़ार। इतना तो याद रख सकते हैं ना, इतनी चीज़ें सिंपल सी, ठीक है, इतना याद रखिए, फिर आपको ये सब सॉल्व करने की जरूरत। एक में से क्या है point seven six five three घटाना है, मतलब तो वन पॉइंट पहले तो जितना है उसको बराबर कीजिए, एक बाई दशमलव जीरो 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 मतलब ही एक ही होता है, तो इतना। अब जीरो दशमलव सेवन सिक्स फाइव थ्री घटाना है तो दस, इसको दस मान लीजिए उधारी लेना है तो दस मान लीजिए, दस में से सात तीन गया, सात आया हासिल आई एक, दस में से छः गया चार, हाँ ठीक है, दस में से सात गया तीन, ठीक है, फिर यहाँ पे हासिल अब सात और एक, दस में से गया दो, ठीक है, पॉइंट यहाँ पे एक आ गया, जीरो आ गया, zero point two three four seven, two three four seven आ गया ऑप्शन नंबर सी। बस सॉल्व करें, सभी आपके आंसर ऑप्शन में आपको दिख जाएंगे बिल्कुल, ठीक है। आधा दर्जन केले का मूल्य, एक दर्जन बराबर कितना होता है पहले बताइए, एक दर्जन का मतलब बारह, तो आधा दर्जन मतलब, आधा दर्जन मतलब छः हो जाएगा, छः केले का मूल्य चौबीस है तो एक केले का मूल्य चौबीस बटे छः, तो यहाँ पे चार रुपये आ गया एक केले का मूल्य। अब चौबीस केले का मूल्य तो चौबीस गुणी चार कर दीजिए, चौबीस चौक छियानवे, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी आ गया। अब इसको देखिए आप सभी।
इसको देखें 9 किलोग्राम 10 हेक्टोग्राम और कितना है? 78 ग्राम में कुल कितने ग्राम होंगे, ठीक है। तो आप सभी को ये पता है ना कि 9 किलो, एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, सबसे छोटा ये है तो ग्राम में हमको बताना है। तो एक किलोग्राम में 1000 ग्राम, तो 9 किलोग्राम में 9000 ग्राम, ठीक है, 9000, ठीक है। और कितना है? 8 हेक्टोग्राम, तो एक हेक्टोग्राम में कितना होता है? 100 ग्राम, तो 8 हेक्टोग्राम में 8 गुणी 100 यानी 800, और प्लस अठहत्तर तो ग्राम ही है, तो ग्राम को क्या है, ग्राम में लिख देंगे, ठीक है। जोड़िए 9800 प्लस अठहत्तर क्या, 9878, कहीं दिख रहा है क्या ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर ए ग्राम में भी लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि बारह दशमलव पाँच भागित ना दो दशमलव पाँच प्लस सेवन पॉइंट फाइव का परिणाम किसका एक चौथाई भाग है। याद रखिए पूरा क्वेश्चन पढ़ना है इसको, आप ये नहीं समझिए कि इसको केवल सरल करके आंसर लिखना, पूरा क्वेश्चन पढ़ना है। और इसको मैं और जूम करके दिखा देता हूँ, इसमें आप सभी कहाँ पे कंफ्यूज होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे बॉडमास का नियम लगेगा, ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्लस भी है भागित भी, तो भाग और प्लस में बॉडमास में आप किसको सॉल्व करते हैं पहले, बॉडमास क्या क्या था, ब्रैकेट ऑफ डिवीजन पहले है ना, प्लस बाद में है तो डिवीजन पहले करें, तो बारह दशमलव पाँच टू पॉइंट फाइव, तो इसको देखिए एक दशमलव है तो इसको एक सौ पच्चीस कर दीजिए, इसको टू पॉइंट इसको कर दीजिए, आप क्या कीजिए पच्चीस बना दीजिए, क्योंकि दशमलव दोनों है तो हटा दीजिए, ठीक है। पच्चीस के ये पाँच बार में एक गया, पच्चीस बार में एक गया, पाँच पंचे, तो यहाँ आ जाएगा पाँच और प्लस सेवन पॉइंट फाइव, तो कितना आ गया बारह दशमलव पाँच आंसर आ गया, ठीक है। तो आप ऐसा नहीं करना है कि आप पहले इन दोनों को जोड़ दें, इन दोनों को जोड़ देंगे तो दस हो जाएगा और भागित बारह दशमलव पाँच, तो आंसर फिर तो गलत आ जाएगा ना, ऐसा नहीं करना है। बारह दशमलव पाँच आया, अब ये जो बारह दशमलव पाँच है किसका, यानी एक्स का, ठीक है, एक चौथाई भाग है, एक चौथाई भाग है मतलब एक बटा चार, तो यहाँ क्या होगा एक्स बराबर हो जाएगा, इधर गुणा कर दीजिए बारह दशमलव पाँच गुणी चार, तो बारह दूनी बारह दशमलव पाँच दूनी कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, तो इसको चार बार आप जोड़ेंगे जब या चार से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा पचास, तो x बराबर आगे है पचास है क्या, हाँ जी हाँ। देखिए आप कैसे आएगा, अब पचास है कहीं एक चौथाई भाग मतलब एक बटे चार, चार से भाग देके देखिए तो देखिए यहाँ पे बारह दशमलव पाँच आ जाएगा, दोनों तरफ से सेटिस्फाई हो गया आपका आंसर। अब देखिए इसमें रोहित पचपन रुपए लेके बाजार गया, उसने चौंतीस रुपए की किताब खरीदी, बारह रुपए पचास पैसे की सब्जियां खरीदी, बताइए उसके पास लगभग कितने रुपए शेष बचे, लगभग पूछा हुआ है, तो पचास कितने रुपए लेके गया, पचपन लेके गया, और क्या किया चौंतीस यहाँ माइनस करना है और बारह दशमलव पाँच मतलब बारह रुपये पचास पैसे, बारह दशमलव साढ़े बारह रुपये, ठीक है। इसमें जीरो में लिख दें, इसको भी जीरो में लिख दें, और प्लस क्या किया गया है यहाँ भी जीरो, ठीक है। ये दोनों को जोड़िए, ये दोनों घटाना है, ये प्लस में है, ये दोनों को पहले जोड़ दीजिए, कितना खर्चा किया छियालीस दशमलव पचास रुपये, मतलब पाँच जीरो रुपये खर्चा किया, तो पचपन में से आप घटा दीजिए, ठीक है, तो छियालीस दशमलव पाँच जीरो, तो यहाँ जीरो जीरो गया, दस मान लिया इसको, तो इसमें पाँच गया, हासिल आई एक। अब इसको द, यहाँ दस उधारी लेंगे, दस जब उधारी लेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह में सात गया आठ, अब हासिल आई एक, यहाँ कट हो गया, तो eight point five zero rupees अपने पास बची। ऑप्शन में है क्या एट पॉइंट फाइव जीरो, तो लगभग पूछा है तो कितना आ जाएगा नौ रुपये। सबसे पास कौन सा है, नौ है। अगर आठ रहता और नौ दोनों रहता तो भी आप फाइव जीरो आ गया तो नौ पे टिक लगाते, ठीक है, क्योंकि उसको नौ मानेंगे, फाइव या फाइव से ऊपर रहे लगभग पूछे तो नौ पे टिक लगा देते, लेकिन यहाँ आठ ऑप्शन में तो सिंपल सा आंसर हो गया अपना नौ। एक व्यक्ति ने फीते से 400 मीटर को 416 मीटर मापा तो त्रुटि बताना, गलती, ठीक है, तो क्या है 400 मापना था 16 माप दिया, तो कितना एक्स्ट्रा मापा 16, और कितना मापना था 400, तो गुणी सौ कर दो यहाँ पे, ठीक है, ये गया और ये गया, ठीक है, और यहाँ से चार, ठीक है, तो कितना परसेंट चार, चार परसेंट गलत मापा, ठीक है, त्रुटि कितनी है चार परसेंट, तो ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ क्या लिखा हुआ है, किसी वस्तु को 21.60 में बेचने पर 20 प्रतिशत का लाभ होता है। इस वस्तु पर 40 प्रतिशत का लाभ अर्जित करने के लिए इसके विक्रय मूल्य में कितने रुपए की वृद्धि करनी पड़ेगी। तो किसी वस्तु को 21.60 में बेचने पर 100 कितना 20 प्रतिशत का लाभ होता है, यानी 100 प्रतिशत में खड़ा खरीदा है उसको तो कितना 20 प्रतिशत की लाभ हो रही है, यानी 120 प्रतिशत की वैल्यू है। तो सम, समझते हैं हम किसी संख्या किसी संख्या x के 120 प्रतिशत की वैल्यू कितनी दी हुई है, इक्कीस दशमलव छह जीरो, ठीक है। तो अब यहाँ x बराबर हो जाएगा इक्कीस दशमलव छह जीरो गुणित सौ बटा कितना हो गया 120 हो गया। अब इसको सॉल्व करें, ये जीरो यहाँ से कट गया, ठीक है, इक्कीस दशमलव छः इतना हुआ। अब इक्कीस दशमलव छः गुणित दस करते हैं तो यह जाएगा आपका दो सौ सोलह, दो सौ सोलह बटे बारह, दो सौ सोलह को बारह से भाग दीजिए, दो सौ सोलह को जब बारह से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे अठारह, ठीक है, तो अठारह मतलब पहले अठारह रुपए किलो था, ठीक है, अब उसमें बीस प्रतिशत का, बीस प्रतिशत का लाभ हुआ तो कितने में बेचा वो, अठारह था तो बीस प्रतिशत का लाभ हुआ तो इक्कीस दशमलव छह हुआ। अब पूछ रहा है इस वस्तु पर चालीस प्रतिशत लाभ अर्जित करने के लिए इसके विक्रय मूल्य में कितने रुपए की वृद्धि करनी पड़ेगी। सिंपल सी चीज बताना है कि चालीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए पहले बीस प्रतिशत लाभ तो प्राप्त कर चुका है, अब उसको चालीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करना है, ठीक है। तो इतने में बेचा, कितने में बेचा, इक्कीस दशमलव छह में बेचा तो बीस प्रतिशत लाभ हुआ, टोटल वो चालीस चाहता है तो और कितने की वृद्धि करनी पड़ेगी, तो अठारह है, अठारह का अठारह रुपए था उसको चालीस प्रतिशत निकाल लेते हैं, अठारह गुणी चालीस बटा सौ, यहाँ एक जीरो गया, यहाँ से एक जीरो गया, ठीक है, यहाँ से दो बार में गया, यहाँ से पांच बार में गया, ठीक है। अब इन दोनों का गुणा किए छत्तीस बटा पाँच, इसको करेंगे तो कितना आ गया, सात पंचे पैंतीस, सात दशमलव दो, मतलब सात दशमलव दो रुपए, अठारह प्लस सात दशमलव सात दशमलव दो, यानी पच्चीस दशमलव दो रुपए में बेचेगा तो उसको चालीस प्रतिशत का लाभ मिलेगा। और पहले कितने रुपए में बेच रहा है वो? पहले कितने रुपए में बेच रहा है बताइए? पहले ही बेच रहा है वो इक्कीस दशमलव छह में, तो और कितना बढ़ाया जाए? तो पच्चीस दशमलव दो में से आप क्या कीजिए, इक्कीस दशमलव छः घटा दीजिए, तो दो में से मतलब बारह, बारह में से छः घटाए तो छः आ गया, यहाँ एक, यहाँ तीन आ गया, और यहाँ पे तीन दशमलव छः रुपया और बढ़ा दिया जाए। कितना? तीन दशमलव छः रुपया और बढ़ा दिया जाए, क्योंकि देखिए बीस प्रतिशत का लाभ ले, सिंपल से समझिए कि अठारह का था जब सौ प्रतिशत की वैल्यू, अठारह रुपये नॉर्मल मूल्य, बीस प्रतिशत का लाभ ले रहा है तो इक्कीस दशमलव छः में बेच रहा है, तो कितना तीन दशमलव छः का अंतर हुआ, तो और बीस प्रतिशत लाभ, तो तीन दशमलव छः ही तो और आगे बढ़ेगा, टोटल सात दशमलव दो होगा। ऑप्शन नंबर बी अपना सही है। ये क्या क्वेश्चन है, एक हजार पर बारह प्रतिशत ब्याज की दर से तीन माह का ब्याज ज्ञात करना, ठीक है। तो एक देखिए एक साल में कितने ब्याज, कितने माह होते हैं बताइए, ब्याज बोल रहा था मैं, ठीक है, माह एक साल में, एक वर्ष में कितने माह, बारह माह, ठीक है। तो यहाँ तीन माह हुए हैं, मतलब एक चौथाई ना, मतलब तीन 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 करके टोटल जोड़ेंगे तो बारह हो रहा है, तो एक देखिए एक दो तीन चार, एक चौथाई है, ठीक है। तो वर्ष में निकाल लेते हैं, मूलधन गुणित दर गुणित एक बटे चार वर्ष है, ठीक है, गुणित सौ, ठीक है, ये गया जीरो, ये जीरो गया, दस गुणित कितना है बारह, यानी बारह नहीं, यहाँ पे एक चार एकम चार, चार तिया, दस गुणित तीन, दस गुणित तीन यानी तीस रुपया, तो कितना ब्याज होगा, तीस रुपया। सिंपल सा आंसर आ गया, ठीक है। देखिए मैथ्स के इतने क्वेश्चन कर लिए, अब देखिए अब सिंपल क्वेश्चन है, बस ध्यान से सॉल्व करते हुए आपको चलना है। रमेश गीता अनुज किसी काम को चार पांच तथा बीस दिनों में पूरा करते हैं, तीनों मिलकर वही काम कितने दिन में करेंगे, ठीक है। तो एक दिन का कार्य जैसे कि काम को चार दिन में कर रहा है कौन, रमेश, गीता पांच दिन में और अनुज बीस दिन में, तो सबके एक दिन का कार्य एक बटा चार हो जाएगा, किसी का एक बटा पाँच और एक और किसी का अनुज का एक बटे बीस, ठीक है। तो तीनों को जोड़ दीजिए, एक बटे चार प्लस एक बटे पाँच प्लस एक बटे बीस, ठीक है। तो तीनों तीनों के एक दिन का कार्य कितना होगा, इसका आप एलसीएम निकाल लीजिए, तो एलसीएम बीस ही आएगा, पाँच आ जाएगा, यहाँ चार आ जाएगा प्लस एक तो दस आ जाएगा, दस बटे बीस यानी एक बटे दो। सबके एक दिन का काम कितना है, एक बट एक कितना है, एक बटे दो, तो टोटल कितने दिन में कार्य कंप्लीट करेंगे, इसको पलट दीजिए, दो दिन, तो दो दिन है क्या ऑप्शन में, जी हाँ, दो दिन में कार्य कंप्लीट होगा, दो दिन में, ठीक है। अब एक व्यक्ति क्या है, देखिए यहाँ पे कि एक सौ पंचानवे किलोमीटर की दूरी पाँच घंटे में करता है, ठीक है। तो एक घंटे में कितना, तो एक सौ पंचानवे बटे पाँच कर दीजिए, पाँच एकम पाँच और पाँच तिया और यहाँ चार बज गया निया, मतलब उनतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलाता है वो, तब वो पाँच घंटे की क्या है, पाँच घंटे में एक सौ पंचानवे किलोमीटर, उनतीस उनतालीस है, एक घंटे में उनतालीस किलोमीटर तय करता है। अब ग्यारह घंटे तीस मिनट यानी कि साढ़े ग्यारह घंटे, तो उनतालीस गुणित पहले ग्यारह कीजिए, ठीक है, तो कितना आ जाएगा ये उनतालीस धाम तीन सौ नब्बे और उनतालीस जोड़ दिए चार सौ उनतीस आ गया, ठीक है, चार सौ उनतीस किलोमीटर। अब क्या है, साढ़े ग्यारह है, ठीक है, तो आधा, तो उनतालीस का आधा कितना होता है, उनतालीस का आधा होता है उन्नीस दशमलव पाँच, तो इसमें उन्नीस दशमलव पाँच जोड़ दीजिए, या फिर आप डायरेक्ट कीजिए तो तो क्या कीजिए, ग्यारह घंटे तीस मिनट यानी साढ़े ग्यारह घंटा है, तो उनतालीस गुणित ग्यारह दशमलव पाँच कीजिए, ठीक है, तो भी आंसर सही आ जाएगा। या फिर उनतालीस का आधा करके गुणित ग्यारह करके जोड़ दीजिए, तो चार सौ उनतीस प्लस उन्नीस दशमलव पाँच, तो कितना हो जाएगा चार सौ अड़तालीस दशमलव पाँच। कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है। अब क्या क्वेश्चन पूछा है कि 30 सेंटीमीटर किनारे वाले घन को काटने पर 6 सेंटीमीटर किनारे वाले कितने घन बनेंगे, ठीक है, तो घन है तो हमेशा इसमें देखिए 30 गुणित तीस गुणित तीस ऐसा क्वेश्चन आए, ठीक है, छह गुणित छह गुणित छह, पांच बार में कटाइए, ये देखिए छः, पांच बार में कटाइए, पांच बार में, पांच गुणित पांच गुणित पाँच, पाँच गुणित पाँच गुणित पाँच, पाँच पंचे पच्चीस, पंचे एक सौ पच्चीस, तो आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब लिखा है छह संख्याओं का औसत 210 है, छह संख्याओं का औसत, औसत क्या होता है, आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या, लेकिन इसमें औसत दिया इतना तो उनका पूरा योग निकाल देते हैं। छह संख्याओं का औसत 210 है तो 210 गुणित छह करेंगे कितना जाएगा 1260, टोटल योग आ गया। पहली तीन संख्याओं का योग दिया है, पहली तीन संख्या, छह संख्या है तो कितना है टोटल 1260, और तीन संख्याओं का योग है 600, बाकी तीन का कितना होगा, तो 1260 में से आप जब 600 माइनस कर देंगे तो बचेगा कितना 660। अब बची तीन संख्या है तो इसको भागे तीन कर दीजिए तो आ गया 220, भाग देंगे तो देखिए तीन एकम तीन, तीन दूनी दूनी और यहाँ जीरो, दो सौ बीस, दो सौ बीस है क्या, ऑप्शन नंबर बी। एक दशमलव दो पांच को भिन्न में बदलिए, एक तो है ही है हमारे पास, एक है ही, ठीक है, एक को छोड़िए अभी, एक है। अब point five, point two five है, ठीक है, तो इसमें से आप क्या कीजिए, दशमलव के दो अंक हैं तो इधर हटा दीजिए, तो इधर ले जाइए और नीचे में दो जीरो बढ़ा दीजिए, दशमलव के दो अंक, एक इधर ले आई एक ऐसा, तो दो अंक है तो इधर दो जीरो नीचे लग गया, ठीक है, तो पच्चीस बटे कितना हो गया सौ, तो ये काटेंगे तो एक बटा चार आ जाएगा, एक हमारे पास सामने है तो एक सही एक बटे चार। अब हम क्या करते हैं, चार एकम चार, चार प्लस एक पाँच, पाँच बटे चार, आंसर है क्या पाँच बटे चार, ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। देखिए सब क्वेश्चन कर लिया मैथ्स के जल्दी जल्दी। अब चलिए अब लैंग्वेज की बारी है, ऐसे ही सिंपल समझते हुए चलना है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, सब कुछ समझ आएगा, ठीक है। देखिए पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, वर्तमान में भारत में कुल कितने राज्य हैं, संयुक्त का अर्थ क्या होता है, तेलंगाना भारत के किस राज्य से अलग होकर बना, हैदराबाद को कितने वर्षों के लिए संयुक्त रूप से आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की राजधानी बनाया गया था। और क्या क्वेश्चन है, निम्न में से किसका अर्थ है ते, तेलुगु वासियों की भूमि। एक बार आप देख लें यहाँ पे, एक बार ये देखिए आपके पास है, आप एक बार स्क्रीनशॉट लेना चाहें देख लीजिए, ठीक है, पढ़ लिया। आप देखिए क्वेश्चन, अब पढ़ते हैं, ठीक है। तेलंगाना भारत के आंध्र प्रदेश राज्य से अलग होकर बना उनतीसवां राज्य है। जम्मू कश्मीर राज्य को केंद्र शासित बन, बनाए जाने से भारत में कुल राज्य कितने, कुल अट्ठाईस राज्य हैं। तेलंगाना राज्य का गठन दो जून को हुआ था, दो हज़ार चौदह को हुआ था। हैदराबाद को दस वर्ष के लिए संयुक्त रूप से आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की राजधानी बनाया गया। किसको? हैदराबाद को दोनों की राजधानी बनाया गया, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की। तेलंगाना का अर्थ तेलुगु वासियों की भूमि है। राज्य के गठन के समय तेलंगाना में आंध्र प्रदेश के तेईस जो जिले थे उसमें दस जिले आए थे। तेलंगाना में दस जिले आए, बाकी तेरह उसमें आंध्र प्रदेश में। तेलंगाना में लोकसभा की सत्रह सीट, विधानसभा की एक सौ उन्नीस सीट है। तेलंगाना की छिहत्तर प्रतिशत जो लोग हैं वो तेलुगु बोलते हैं, बारह प्रतिशत लोग उर्दू बोलते हैं और, और जो बारह बच गए वो अन्य भाषाएं बोलते हैं। वर्तमान में कितने राज्य हैं? वर्तमान में कितने बताए? पहले उनतीस थे, लेकिन एक उधर केंद्र शासित बना तो टोटल अब कितने हैं? अट्ठाईस राज्य हैं, ठीक है। संयुक्त का अर्थ क्या होता है? संयुक्त, संयुक्त मतलब मिला जुला, ठीक है। आवाज होगा नहीं, लोग होगा नहीं, अलग अलग नहीं, तो संयुक्त मतलब जुला, ठीक है। मिला के करते हैं तो संयुक्त बोलते हैं। संयुक्त रूप से बोलते नहीं तो सब क्या है, मिले हुए हैं। तेलंगाना भारत के किस राज्य से अलग होकर बना? तो तेलंगाना किससे? आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना। जो हम पढ़े हैं ना तभी तो हमको क्लिक कर पा रहे हैं, ठीक है। आप देख लीजिएगा वहां तो आपने स्क्रीनशॉट लिया है तो आप वहां से मिलाते हुए चलिएगा। हैदराबाद को कितने वर्षों के लिए संयुक्त रूप से आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की राजधानी बनाया गया? बताइए। संयुक्त रूप से कितने वर्षों के लिए? दस वर्षों के लिए। सब पढ़ा है उसमें, ठीक है आपने। निम्न में से किसका अर्थ तेलुगु वासियों की भूमि है? तो तेलंगाना का अर्थ क्या है? तेलुगु क्या है? तेलुगु वासियों की भूमि, ठीक है। ये हो गया। तो सबसे पहले इसीलिए हम क्या करते हैं, प्रश्न पहले देख लेते हैं ताकि जो चीज है आप तुरंत क्लिक करें आपके माइंड में, ठीक है। किसके जन्मदिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? ध्यानचंद को कहा जाता है। भारतीय ओलंपिक संघ ने ध्यानचंद को घोषित किया था। उन्नीस सौ छत्तीस का ओलंपिक कहाँ हुआ था? खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार अर्जुन तथा द्रोणाचार्य किस तारीख को प्रदान किया जाता है? सिंपल क्वेश्चन हो गया। अब चलिए आपको मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। चलिए इतना आप स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो बिल्कुल देख लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें या पॉज करके देखें, पढ़ लें। अब मैं पढ़ के आपको बताता हूँ। ध्यान ध्यानचंद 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 को फुटबॉल में पेले और क्रिकेट में ब्रैडमैन के समतुल्य माना जाता है। फुटबॉल में जो प्ले फेमस प्लेयर हैं, ठीक है, क्रिकेट में बैटमैन क्या है, ब्रैडमैन के तुल समतुल्य माना जाता है। ध्यानचंद का जन्म उनतीस अगस्त उन्नीस सौ पाँच को इलाहाबाद में हुआ था। ये भारतीय फील्ड हॉकी में भूतपूर्व खिलाड़ी और कप्तान थे। भारत और विश्व हॉकी के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों में उनकी गिनती होती है। उनकी जन्म तिथि को भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी दिन खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार अर्जुन और द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रदान किए गए थे। उन्हें हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है। उन्हें उन्नीस सौ छप्पन में भारत के प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। वे तीन बार ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम के सदस्य रहे, जिसमें उन्नीस सौ क्या है उन्नीस सौ अट्ठाईस का एम्स एम्स्टर्डम ओलंपिक, उन्नीस सौ बत्तीस का लॉस एंजलिस, ठीक है। तो याद रखिएगा क्या क्या लिखा हुआ है, एम्स एम्स्टर्डम ओलंपिक उन्नीस सौ बत्तीस का, लॉस एंजलिस ओलंपिक उन्नीस सौ छत्तीस का बर्लिन ओलंपिक, ठीक है।
ये तीनों ओलंपिक में ये जो गोल्ड मेडल बताया गया हुआ है, भारतीय ओलंपिक संघ ने ध्यानचंद को शताब्दी का खिलाड़ी घोषित किया, शताब्दी यानी सौ वर्ष, ठीक है। अब देखिए यहाँ किसके जन्मदिन को राष्ट्रीय खेल दिवस, ध्यानचंद बताया गया, ठीक है। ध्यानचंद को कहा जाता है हॉकी का जादूगर, ठीक है। भारतीय ओलंपिक संघ ने ध्यानचंद को घोषित किया शताब्दी, अभी बताया शताब्दी का खिलाड़ी, ठीक है, शताब्दी का खिलाड़ी। 1936 का ओलंपिक कहाँ हुआ था? 1936 का कहाँ हुआ था? बर्लिन ना, क्योंकि 1928 में क्या था, एम्स्टर्डम था, इसके बाद फिर था आपका लॉस एंजलिस, इसके बाद फिर बर्लिन। मेरे हिसाब से तो यहाँ बर्लिन हमने पढ़ा है ना, तो ऑप्शन नंबर डी बर्लिन आएगा। देखते हैं हम 1936 वाला, जो 1936 का ओलंपिक बर्लिन ओलंपिक, ठीक है। तो ये चीज़ें आप याद रखना। यहाँ बर्लिन आपका आंसर हो गया, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन इसका देखें कि खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार अर्जुन तथा द्रोणाचार्य पुरस्कार किस तारीख को कब प्रदान किए जाते हैं, उनका जन्मदिन कब हुआ था, 29 अगस्त ना, तो 29 अगस्त को प्रदान किए जाते हैं। देखिए दो पैसेज हमने कंप्लीट कर लिए। अब देखें तीसरा पैसेज क्या है। आजाद हिंद फौज का गठन पहली बार राजा महेंद्र प्रताप सिंह द्वारा 29 अक्टूबर 1915 को अफगानिस्तान में हुआ था। आजाद हिंद फौज का गठन के बारे में बताया गया, लेकिन हम पहले क्वेश्चन पढ़ें। किस नारे के साथ आजाद हिंद फौज का हिंदुस्तान में आगमन हुआ? आजाद हिंद फौज के गुमनाम क्या है नाम शहीदों की याद में कहाँ आईएनए वार मेमोरियल बनाया गया है? नेताजी द्वारा किस द्वीप का नाम शहीद द्वीप रखा गया है? आजाद हिंद फौज के प्रयाण गीत की रचना किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस निम्न में से किस नाम से प्रसिद्ध है? ठीक है, तो वही चीज़ है। अब हमने क्वेश्चन देख लिया, अब हमको आइडिया लगेगा कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, देखते चलिएगा। आजाद हिंद फौज का गठन पहली बार राजा महेंद्र प्रताप सिंह द्वारा 29 अक्टूबर 1915 को अफगानिस्तान में हुआ। मूल रूप से उस वक्त यह आजाद हिंद सरकार की सेना थी, जिसका लक्ष्य अंग्रेजों से लड़कर भारत को स्वतंत्रता दिलाना था। दक्षिण पूर्वी एशिया में जापान के सहयोग द्वारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने करीब चालीस हजार भारतीय स्त्री पुरुषों को प्रशिक्षित सेना का गठन शुरू किया और उसे भी आजाद हिंद फौज का नाम दिया। 1942 में दिल्ली चलो के नारे के साथ, ठीक है, कि आज़ाद हिंद फौज का हिंदुस्तान की धरती पर आगमन हुआ। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सर्वप्रथम मोहन सिंह के मन में आया था। आज़ाद हिंद फौज के, के गुमनाम शहीदों की याद में सिंगापुर के क्या है एस्प्लेनेड पार्क में, सिंगापुर के एस्प्लेनेड पार्क में आईएनए वार मेमोरियल बनाया गया। आज़ाद हिंद फौज के प्रयाण गीत की रचना राम सिंह ठाकुर ने की थी। नेताजी सुभाष चंद्र, नेताजी क्या है, नेताजी द्वारा अंडमान का नाम, अंडमान का नाम नया नाम शहीद द्वीप तथा निकोबार का स्वराज द्वीप, ठीक है। क्या क्या है अंडमान निकोबार जो होता है ना, क्या है अपना केंद्र शासित प्रदेश है, तो अंडमान निकोबार बोलते हैं, तो अंडमान का नाम क्या है, शहीद, ठीक है, याद रखेंगे। अंडमान का नया नाम, ये तो जो सैनिक वाले बच्चे उनके जीके में ही पूछा जा सकता है। अंडमान का नया नाम क्या है, शहीद द्वीप, और निकोबार का स्वराज द्वीप, ठीक है, स्वराज्य द्वीप। किस नारे के साथ आजाद हिंद फौज का हिंदुस्तान में आगमन हुआ, दिल्ली चलो, ठीक है। आजाद हिंद फौज के गुमनाम शहीदों की याद में कहाँ आई I N A war memorial है आपका, तो क्या बताया था, सिंगापुर, ठीक है। अब देखिए आगे नेताजी द्वारा किस द्वीप का नाम शहीद द्वीप रखा गया, तो अंडमान या निकोबार, अंडमान का नाम शहीद और निकोबार का नाम स्वराज द्वीप, ठीक है। अब क्या है आपका क्वेश्चन है कि आज़ाद हिंद फौज के प्रयाण गीत की रचना किसने की? राम सिंह ठाकुर ने की। राम सिंह ठाकुर ने की। हम्म। सुभाष चंद्र बोस निम्न में से किस नाम से प्रसिद्ध थे? नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। महात्मा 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 गांधी किसको बोला जाता था? महात्मा बताइए, बताएंगे, ठीक है। लौह पुरुष वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ, धरती पुत्र किसको कहा जाता था, ये भी आप सभी को बताना है, ठीक है। ऑप्शन उसका होगा नेताजी। यहाँ क्वेश्चन देखिए आप सभी, विश्व का, इसमें मैं पहले आपको पढ़ के बता दें क्योंकि आपके लिए होमवर्क रहेगा। विश्व का सबसे लोकप्रिय फल आम सबसे पहले दक्षिण पूर्वी एशिया में उगाया गया था, दक्षिण पूर्वी एशिया, ठीक है, दक्षिण पूर्वी एशिया में उगाया गया। आम का पेड़ साठ फुट तक लंबा होता है तथा चार से छः वर्ष साल पुराना पेड़ फल देना शुरू कर देता है। पूरी दुनिया में लगभग दो सौ किस्म के आम के पेड़ हैं। भारत में आम आम को फलों का राजा कहा जाता है, इसे देवता देवताओं का भी फल कहा जाता है। भारत में आम बहुत लोकप्रिय है। भारत में आम का फल आमतौर पर गर्मी के मौसम में खाया जाता है। कहा जाता है कि बिहार के एक शहर में आम का बाग है, उसमें आम के हज़ार पेड़ है, इसलिए यह हजारी बाग कहलाता है, ठीक है। कहाँ लिखा हुआ है देखिए, भारत के, और कहा जाता है कि बिहार के एक शहर में हजारी बाग, जहाँ हज़ार आम के क्या पेड़ है। भारत में क्या है, अल्फेंसो, सफ़ेदा, तोतापरी, लंगड़ा, लाल बाग, चौसा आदि प्रकार के आम प्रसिद्ध है। भारत में फलों का राजा किसे कहा जाता है? सबसे पहले आम कौन से महाद्वीप में उगाया गया, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है दक्षिण पूर्वी, दक्षिण पूर्वी एशिया। हजारीबाग में कितने, किसके आम के आम के हज़ार पेड़ हैं। भारत भारत में क्या है, आम का फल आमतौर पर किस मौसम में, गर्मी के मौसम में। फुट, हाँ देखिए ये फुट किसका मापक है, फुट से आप क्या नाप, कुछ कुछ बीच में एक आध क्वेश्चन आ सकते हैं ना आपके लिए, जो आपको नॉर्मल दिमाग लगाने पड़े, थोड़े ग्रामर क्वेश्चन, तो आप ध्यान रखिएगा। फुट क्या उससे उसमा नहीं, फुट जैसे आप अपनी ये बताइए, आपसे लंबाई पूछते हैं ना कि आप कितने फुट के हैं, कितनी आपकी लंबाई है, तो आप बताएंगे मैं चार फुट का हूँ, तीन फुट, ठीक है, बताते हैं ना कि मेरी जो लंबाई है चार फुट पाँच इंच है, ऐसा बताते होंगे, तो वही फुट, तो लंबाई किसका, लंबाई ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। देखिए हमने धीरे धीरे सभी क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। तो आप सभी को पूरा समझा दिया। तो आपको इसी तरीके से MODEL PAPER होते हैं। तो आपको सबसे ज़रूरी चीज़ है MODEL PAPER और मॉक टेस्ट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप लास्ट समय में एग्जाम दे रहे हैं तो पूरा पैटर्न उसी तरीके से तैयार है, बहुत अच्छे ढंग से सब कुछ समझाया गया है। तो आप MODEL PAPER के अच्छे इनरोल करके अच्छे से तैयारी करें, ठीक है। और ये कॉन्टैक्ट नंबर है सिक्स टू सिक्स जीरो, देख लीजिए six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके कोर्स से रिलेटेड पूरी जानकारी आप ले सकते हैं, ठीक है। आप सभी को वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक जरूर करना है, ताकि जितनी भी चीज़ें हैं जरूरी चीज़ सबसे पहले आपके पास आके, ठीक है। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।